पुलेकर अमेरिका में बहुत बड़ा फैसला हो सकता है इसराइल के प्रदान मंतरी बन्यामिन नेतनियाहू इस वक्त अमेरिका में है और उनकी मुलाकात अमेरिका के रास्पती जो बाइडन से होने वाली है लेकिन इस बीच यमन के यूती विद्रोहियों ने ऐसा प्लान ब जब नेतनियाहू बाइडन के मुलाकात और अमेरिकी कॉंग्रेस में संबोधन को लेकर पूरी दुनिया इसराइल की चर्चा कर रही है तब इसराइल के दुश्मान एक बहुत बड़े हमले की तैयारी कर रहे हैं यह हमला भी कुछ ऐसे ही हो सकता है 19 जुलाई शुक्रवा का देन खुलने वाला था कि रात तीन बजए यह ड्रोन समंदर की तरफ से तेल अभी में दाखिल होता है और कुछी सेकंड बाद एक बार फिर देखिए वो ड्रोन अटाक जिससे इसराइल बच नहीं सका अब ऐसे ही कई हमले इसराइल के तेल के कुओं और गैस फील्ड पर करने की तैयारी हो रही है भूमद्य सागर में इसराइल के कई तेल और गैस के भंडार है और यहां उसके ओयल रिग्स पर ड्रोन अटाक किया जा सकता है यही यमन की ड्रोन फोर्स का नया टागेट बन सकते हैं इन पर हमलों को रोक पाना इसराइल के लिए आसान नहीं होगा ओयल रिग्स पर हमले का मतलब है कि इसराइल की एनरजी इंडास्ट्री की तबाही भूमद्य सागर में इसराइल की तमान लिव्याथान और करीश गैस फील्ड है यहां इसराइल हर साल 21 अरब क्योपे एक मीटर गैस का उत्पादन करता है इस गैस फील्ड से मिस्र और जॉर्डन को भी गैस की सप्लाइपी जाते है ऐसे में नितन याहू के बेचैनी बहुत ज्यादा है तेल अभीव पर हुए ज्रोन अटाक के बाद इसराइल को अपने शेहरों से ज्यादा अपने तेल के कुँओं की चिंता सता रही है क्योंकि यहाँ पर हमला रोपना आसान नहीं होगा जब देल अभीव में आधी रात तीन बजे हमला हुआ तो धमाका बहुत बड़ा था किसी को समझ नहीं आया कि आखेर हुआ क्या सडकों पर लोग बद हवास हालत में नजर आये इस हमले में एक व्यक्ति की मौत हो गए दस लोग जखमी हुए हैं तेल अभीव में अपरा तफरी मच गए ड्रोन से हुए इस धमाके ने इसराइल को बुरी तरह से हिला कर रख दिया लोग सडकों पर निकल आये साइरन वो तेल अभीव का याफा हिलाका है और जस ड्रोन से यमन ने हमला किया उस ड्रोन का नाम भी याफा है लगर तखकीर रिशוני שביצענו ומהממצאים בזירה ובמערכות הצבאיות עולה כמדובר בכלי טייס בלתי מאויש מדגם צימד 3 लारכतेनו הוא הגיע מטיימן अद तल अभीव, צימד 3 הוא אמצעי לחימה איראני याफा ड्रोन के बारे में कहा जा रहा है कि ये एरान से मिले ड्रोन की नकल है इसका असली नाम समथ 3 है, इस ड्रोन की रेंज 2000 किलोमेटर है अब इस ड्रोन का रूट देखी जिसने इसराइल को चौका दिया ये ड्रोन लाल सागर के उपर से होते हुए सुएज नहर के उपर से गुजरा नीचे अमेरिका के बड़े-बड़े वार्शिप देखते रह गए कोई उस ड्रोन को ट्राक नहीं कर पाया इसके बाद ये ड्रोन भूमत देख सागर की तरफ से इसराइल में घुसा इसराइल के बड़े-बड़े रेडार इस ड्रोन को ट्राक नहीं कर पाया और फिर तेल अवीब में इस ड्रोन ने अपने टागट पर बड़ा धमाका किया 2000 किलोमिटर की रेंज वाले ड्रोन का मतलब है कि यमन के हूथी वी द्रोही इसराइल को आसानी से निशाना बना सकते हैं चाहे वो इसके शहरी इलाके हूँ चाहे वो उसके ओल रिग्स हूँ या फिर इसराइल की बंदरगा हूथी वी द्रोहियों के टागट पर इसराइल की जो बड़े बंदरगा हैं उसमें हाइफा और एलाद पोर्ट सबसे आगे हैं हाइफा का बंदरगा भूमद्दे की तरफ है जबकि एलाद बंदरगा दक्षन में अकबा की खाड यानि लाल सागर की तरफ खुलता है यमन के इन दोनों पोर्ट पर हमले की ना सिर्फ धंकी आती है बलकि हुथी वी द्रोही इन दोनों पर मिजाइल से हमला भी कर चुके हैं हलाकि इसराइल ने ये डिफेंस सिस्टम के जरिये इन हमलों को नाकाम करने का दावा किया है जिस इसराइल की ड्रोन टेकनॉलिजी ने पूरी दुनिया में नाम कमाया अब उसी इसराइल पर उसके दुश्मन के ड्रोन कहर बनका तूट रहे है इसराइल को बता चल गया है कि इस हमले के बीचे यमन और वहीं से ड्रोन उड़कर इसराइल तक पहुंचा है इसमें कोई शक नहीं कि इसराइल ने यमन से बदला ले लिया है और बदला भी बहुत बड़ी तबाही मचा कर लिया है यमन ने तेल अभी पर जोन हमला किया तो इसराइल ने खुदेदा बंदरगाह पर तेल डीपो को टागेट बनाए यही वज़ा है कि यमन के हुथी विद्रोई अब जबावी कारवाई में इसराइल की तेल और गैस वाले ठिकानों को टागेट बनाना चाहते है मुमद्य सागर में इसराइल की ओयल रिग्स को ड्रोन से टागेट बनाकर यमन के हुथी विद्रोई ये भी साबित करना चाहते हैं कि वो इस्राइल की दुख्ती नब्स को दवाना जानते हैं ओयल रिप्स पर हमले का मतलब है गैस और तेल की सप्लाई ठप और ये हमले इस्राइल की अर्थ बेवस्था को भी बड़ी चोट पहुंचाएंगे एक ड्रोन कैसे युद के दाएरे को दस गुना बड़ा हा सकता है ये यमन के याफ़ ड्रोन ने साबित कर दिया है खत्रे की धंटी संयुत राष्ट में भी लगातार बच रही है I can tell you that the Secretary General condemns today's deadly drone attack in Tel Aviv for which the Houthis in Yemen claimed responsibility This attack resulted in a death and several injuries. He sends his heartfelt condolences to the victims and their families Yudhka नया खत्रा किस लेवल पर पहुंच चुका है ये आप UN से आए अलर्ट को देख कर समझ सकते है Yafah जैसे ड्रून से ये मुमकिन है क्योंकि इस से पहले इसराइल का Air Defense Network इसे रोकने में नाकाम साबित हुआ है ऐसे कई हथियार यमन के हुथिवे द्रोई अपनी परेड में दिखाते रहे हैं इन सभी पर एरान की च्छाप लगी हुई है इस बात से तो एरान भी इनकार नहीं करता चाहे वो बिलिस्टिक मिसाइल हूँ, क्रूज मिसाइल हूँ या फैर ड्रून हुथिवे द्रोहियों के पास बहुत से ऐसे हथियार हैं जो उसे एरान के जरिये ही मिले हैं यमन के हुथिवे द्रोहियों को एरान का समर्थन इसरा बड़ा खौफ है इसराइल का डर इस हमले से और ज्यादा बढ़ गया है क्योंकि हुथी वे द्रोहियों की याफा ड्रोन ने इसराइल के एर डिफेंस नेटवर्क को खेलोना साबित कर दिया है यही वज़ा है कि तेल अभीब पर अटैक के बाद अमेरिका पहुंचे बिन्यमिन नेतन याहू सीज फायर की बात कर रहे हैं हमास पर बंबारी नहीं बलकि उस पर दबाव डालने की बात कर रहे हैं इस वक्त हमास के कबजे में 120 इसराइली बंधग है और इस बात ने नेतन याहू को काफी बेचैन किया हुआ है नेतन याहू ने बताने की कोशिश की कि वो बाइडन से इस पारे में जरुड़ाए गए है इनमें इसराइली बंधगों के परिवार भी थे नेतन याहू ने बताने की कोशिश की कि वो बाइडन से इस पारे में जरूर बात करेंग ताकि हमास पर दबाओ बने और 120 इसराइली बंधगों के रहाई मुम्किन हो पाए काजा में बंबारी को लेकर अगर इसराइल को किसी तरफ से कोई खास चुनौती मिले है तो वो लिबनान का मेलीशिया हिस्बुला है और यमन का हुथी विद्रोही गुट है लेकिन इसमें खास बात ये है कि इन दोनों संगठिनों को एरान का पूरा समर्थन उन्हें एरान से फंडिंग भी मिलती ट्रेनिंग भी मिलती और ये बहुत हद तक तहरान की इशारे पर ही अपना ट्रियकर लबाते है इसराईल पर हमास के हमले के नौ महीने पूरे हो चुके है गाजा पर इसराईल के ऑपरेशन के भी नऌ महीने पूरे हो गए है नऌ महीनों की तबाही का दौर ऐसा चला कि युद्ध का एपिसेंटर अब गाजा से निकल कर इसराइल और लिबनान बॉर्डर के साथ-साथ यमन और लाल सागर में पौहँच चुका है यमन के तेल गुदाम में लगी आग अब भी जल रही है इसी जगा पर इसराइल के फाइटर जेट्स ने बम गिराए थी और फिर लगा कि जैसे पूरा खुदेदाम बंदर का जलने लगा यमन को भी पता चल गया है कि हुथी वित्रोहियों के हमले के बाद जिस तरह से इसराइल ने अटाक किया है उस से जगाजा से निकल करा भूसकी जमीन पर पहुच गया है अग्दम अलके अस्थियों इस्तिहदाव मौन अलहदेदा वालमनशाइदा नन्फटी और अद्रोहियों के जरीमा कबीर जिदान जरीमा तुएकिद अन्हादा अधाल अल्ला बिल्गुव लिए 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 उल्ला मन्तिक अल्गुव हा हुआ यस्तहदिफ अल्मुशाइत लिम्हावलत हिसार श्याब यमनी और दर्ब जान बली इक्तिसादी गाजा को लेकर फैले आक्रोश में अब यमन पर हुआ हमला भी जुड़ चुका है इससे पहले हुद्वे द्रोहियों ने इसराइल पर जून और क्रूस मिजाईल से कई हमले किये लेकिन 19 जुलाई को हुए हमले लाल सागर में मौजूद अमेरिकी जंगी जहाजों से लेकर इसराइल के एर और मिजाईल डिफेंस नेटवर को नाकाम साबित कर दिया है और अब खत्रा इसराइल के तेल के कुऊंगों पर मंडराने लगा है क्योंकि इसराइल भी जानता है कि यमन के बाद खोने के लिए कुछ नहीं है और इधर नितन्याहू और बाइडन के बीच जो भी बात होगी उसमें आरब देशों को लेकर एक बहुत ही खतरनाक फैसला भी हो सकता है सबसे बड़ी बात ये कि इसराइल के नंबर वान दुश्मन इरान को लेकर डोनाल ट्रम के साथी जेरी वेंस ने ऐसा सुझाव दिया जिसे लेकर पश्चिम एशिया ही नहीं बलकि पूरी दुनिया में युद्ध चिरने का खतरा है देखे रेपोर्ट एक तरफ गाजा में इसराइल का नया हमला हुआ है और दूसरी तरफ नेतनया हुआ और गोला बारूत की डिवान के साथ अमेरिका में मौचूद है गाजा में इसराइल की बंबारी से एक ही दिन में करीब सो लोगों की मौथ हो चुकी है तीन सौ से ज़्यादा घायल है ये गाजा में सबसे अखोनी दिनों में से एक साबिट हुआ है गाजा के खान यूनिस इलाके में ना सिर्फ इसराइली वायू सेना ने बंबारी की यहाँ पर इसराइली चैंक मारकवा ने भी अंधा दूब गोले बरसाए और नतीज़े आपके सामने अपने परिवार के कई लोगों को खोने वाले एहमद समूर लाशों को उठा उठा कर ठक चुके इसरेल ने जब हमला किया तो एक चार मंजिला इमारत पुरी तरह ठह गई एहमद समूर का घर इसी इमारत में था गाजा के नासर मेडिकल कॉंपलेक्स में एक साथ खरीब दो सो खाय लोगों को पहुंचाया गया बहुत से लोग मर शुके थे लेकिन उनके रिष्टदारों को उमीद थी कि सांस बाकी ये तस्वीरे बता रही है कि एक तरफ गाजा में तबाही जारी है लेकि दूसरी तरफ अमेरिका में नेतर्याहो को घेरने की कोशिश भी जारी है फॉाइट हाउस के खरीब ये लोग नेतर्याहो का विरोध करने पहुंचे है ये गाजा में हजारों लोगों की मौत पर बाइडन प्रशासन को जगाना चाहते हैं ये इसरेल को जारी बम और गोला बारूत की सप्लाई रुकना चाहते हैं ये सब एक प्रदेशन का हिस्सा है ये वेक्ती आँखों पर पट्टी बांधे और हथकड़ी लगाये हुए खड़ा है चिक वैसे ही जैसे इसरेल गाजा और विस्ट बैंक में हजारों लोगों को गिर्फतार कर चुका है गाजा में तबाही रुपने का नाम नहीं ले रही गाजा में नौ महीनों से जारी बंबारी में 49,000 लोगों की मौत हुचकी है 90,000 लोग गायल हुए सैकड़ों हजारों लाशें मलबे में दबी हुई है नयातना विस्ट बैंक में भी फैल गया है जहां इसरेली सेना की गुलीबारी में फिलिस्टीन के पांच लोगों की मौत हुई है इसरेल का दावा है कि इनमें हमास और फत्ताह गुड के लोग थे इसरेल का ये हमला विस्ट बैंक में तुलकर्म इलाके में हुआ गाजा और वेस्ट बैंक दोनों जगे इस तवाही के बीच अमेरिका से एक बहुती खतरनाक आइडिया सुझाया गया है जो पूरे पश्विम एशिया को ऐसे युद में जोग सकती है जिसके बाद तीस तरह विश्व युद शुरू हो जाएगा इस बात की पूरी गैरेंटी है अमेरिका में ओहायो की सिरेटर और डोनल्ड टरम्प के रनिंग मेट जेडी विंस जो रिपबलिंगन पार्टी के वॉइस प्रेसिडेंट के कटिडिट के रुप में हो रहे हैं उन्होंने अमेरिका के नियूज सेनल को दिये इंटर्विव में बहुती खतरनाक रास्ता दिखाया है जेडी विंस ने कहा है कि एरान के खिलाफ बाकी अरब देश एक जूट हो जाए जेडी विंस ने कहा कि इजरेल को बचाने के लिए जो बाइडन ने जो कुछ नहीं किया है और नहीं इरान को कमजोर करने के लिए उनकी सरकार कुछ ठोस कर पाई है अमेरिका की तरफ से पश्यम एशिया में नई गुटबाजी तियार करने के बीच चीन ने बहुत बड़ा बयान दे दिया है सुएक राश्त सुरक्षा परिशद में चीन ने कहा है कि टू स्टेट वाला उपाए जो ज़रूरी है यानि इस्राइल भी देश रहे और फिलिस्तीन भी देश बने ये ऐसा सुझाओ है जिसका समर्थन भारत भी करता है यही पूरे पश्यम एशिया में स्थाई श्राइब करने के लिए सबसे बहतर तरी का माना चाता है जिस्पर इस्राइल राजिक नही है जब गाजा में बंबारी चल रही है और नेतनियाहू अमेरिका से बम और हत्यार की डिमांड करने पहुचे हैं तब बिजिंग में हुई एक मिटिंग ने इस्राइल के माते पर लकीरे खीचती है वज़ा है चीन के विदेश मंत्री से फिलिस्टीन के अलग अलग गुटों की मुलाकात इस मिटिंग में हमास वारा फता दोनों गुट के निदा शामिल हुए खबर ये है के फिलिस्टीन के चौदा को टिसबात पर राजी हुए हैं के पियलो यानि फिलिस्टीन लिबरेशन और्गनाइजेशन पूर्य फिलिस्टीन के लोगों का सही प्रतिनी हित्तो करता है जहां अमेरिका फेल हुआ है वहाँ चिन ने बाजी मारी है साओधी अरब और इरान के बीच दोस्ती कराने के बाद चिन इसरेल और फिलिस्टीन के बीच थाई हल निकालने में जुट गया है चिन अब डिल मेकर बना चाहता है लेकिन इन तस्वीरों के बीच अगला एक हफता घाजा में चल रहे युद्ध के लिए बहुत एहम होने वाला है जुलाई के अन तक अगर ये युद्ध रुपता हुआ नजर नहीं आया तो समझ लिजिए कि फिर ये युद्ध पुरी तरह आउट और कंचोल हो जाएगा